हेलो दोस्तों नमस्कार परकासर हिंदी पर आप सभी का सवागत हैं दोस्तों ये वीडियोज कक्षिया 10 में छितिज भाग 2 चैप्टर पहला है कावे खंड का सूर्दास जिनकी चार पद कक्षिया 10 में छितिज भाग 2 कावे खंड यानी पद्दे खंड में जो पहला चैप् जिसके चार पद हमारी पाठी पुस्तक में जोड़े गए काक्षा दस में उन चार पदों को हम पढ़ते हैं कठीन सब्दार्त व्याख्या परसंग और विसेश जानते हैं पर विद्यार्तियो आपके जो साथी लोग हैं उनके पास भी आप वीडियोज को टेलिग्राम वाट्स आप फेस्बुक के माद्यम से सेंड करें ताकि निसलोग इन वीडियोज का सबी को फाइदा मिल सके ये पहले चैप्ट्रे सूर्दास इसी परकार से आपके चितिस पुस्तक में जितने भी पद्दे के भाग हैं चैप्ट्रे उनको उम पढ़ेंगे एक सीरीज के माद्यम से परकासर हिंदी यूट्यूब चैनल पर आपको प्ले लिस्ट के रूप में ये सभी चैप्ट्र देरे देरे उपलबद होते रहेंगे पहला पद है उधो तुम हो अती बढ़ भागी अप्रस रहत सने तगाते नाहिन मन अनुरागी पुरी निपात रहत जल भीतर तारस देह नत्यागी जों जल महा तेल की गागरी बोंद निता को लागी प्रीती नदी में पाउ निवोरियो दरश्टिन रूप परागी सूर्दास अबला हम बोरी गुरूत गुर्चाटी जियों पागी ते सूर्दाजी का पहला पद हमारी पाठे पुस्तक में दिया गया है कठीन सवदार्ते बडभागी यानि भागी साले एप्रस यानि अच्छूता एलिप्त तगा यानि दागा नहिन यानि नहीं अनुरागी प्रेम में डूबा पुरेनी पात कमल का पत्ता दागी दाग दब्बा माहे भीतर में प्रीती प्रेम बोरियो डुबोयो डुबोया प्रागी मोहित हुई भोरी भोली गुर्यानि गुड पागयानि लिप्टी हुई परसंग है प्रस्तुत पध्यान्ष भक्त कवी सूरदाज दौरा रचीत सूरशागर की बर्मर गीत परसंग से लिया गया है इसमें सूरदाज ने उद्दव इम गोपयों की मद्धे हुई कृष्ण प्रेम को लेकर गोपियों दौरा उद्धव को देगे उपालंब को उलाने को व्यक्त किया है जिसमें गोपिया उद्धव पर प्रेम हिन होने की वेंजना व्यक्त कर रही है सूर्दाज की दवरा एक गरंत रचा गयता सुर्शागर जिसमें एक पर्शंग है भरमर गीत भरमर का आर्थ होता है भाउरा गोपयां स्रीकर्शन को बहुत ज़्यादा चाती थी स्रीकर्शन का एक मित्तर था उद्दाव जो ग्यान पर विश्वास ज़्यादा करता था प्रेम पर विश्वास कम करता था तो स्रीकर्शन उद्दाव का अगराव गमन्ट तोड़ने के लिए गोपयों के पास ग्यान की सिक्ष्या देने के लिए बेते हैं उद्दव गोपियों के पास आते हैं और उनको ज्यान मारक पर चलने के लिए कहते हैं, प्रेम मारक छोडने के लिए कहते हैं, उसी समय एक बहुरा मडरातवा आता है और गोपिया भगवान स्री कृष्ण के मितर उद्दव को उलाना देने के लिए उस बर्मर को उलाना देन लग जाती है गोपियां किस प्रकार से उद्दव को उपालम देती हैं उलाना देती हैं उसी का परसंग इस पहले पद में दिया गया है पहले पद की व्याखय है गोपियां उद्दव की प्रेम हिंता प्रव्यंगे करती हैं कि है उद्दव तुम सच्मुच बड़े भागे साली हो क्योंकि तुम कभी प्रेम के दागे से ने बंदे हो अर्थाद प्रेम बंदर से सरवता मुक्त हो दूर हो तुम प्रेम बंदन से उसी परकार सरवता मुक्त रहते हो जिस परकार कमल का पता हमेशा जल में रहता है प्रंद उस पर जल का एक भी दाग नहीं पाता अर्थात उस पर जल की बूंदे भी नहीं ठहर पाती अत्वा तेल की मटकी को जल के भीतर डुबाने पर भी उस पर जल की बूंद भी नहीं ठहरती इसी परकार तुम भी प्रेम रूप कृष्ण के हमेशा पास रहते हों भी कभी उनसे प्रेम नहीं करते उनकी परभाव से हमेशा मुँविप भने रहते हो गोपया कहते हैं कि तुमने आज तक कभी भी प्रेम नदी में अपना पैर तक नहीं डुबोया अर्थाद कभी प्रेम के पास तक नहीं फटके और तुमारी दृष्टी किसी के रूप को देकर उस पर मोहित नहीं हुई है फरंदो हम तो भोली बाली अबलाए हैं जो अपने प्रेतम के रूप माधुरी पर उसी प्रकार आसकत तोकर उसके प्रेम पग गई हैं जैसे चींटी गुड़ पर आसकत तोकर उसके उपर चिपट जाती है और फिर उसे अलग नहीं हो पाती है और वही अपने प्रान दे देती है इस पद का विशेश है इस पद में गोपियां स्योम को अबला इम भोली बताते को ये उद्धव को इसने हीन वचतूर होने का उपलम देती हैं उलाना देती है सुर्दाजी के दार लिखा गए दूसरा पद जो अमरी पार्टी पुस्तक में सामिल किया गया है दूसरा पद है उत्ते दहार बही सुर्दा सब धीर दरही क्यों मर जादा नए लही कठिन सवधारति इस पद के माज का अर्थोता है मद्दे में अवदी यानी समय एधार यानी आधार या सहरा आस यानी आसा आवन की यानी आने की बिथा यानी पीडा दही यानि जलना, गोहरी रक्षया के लिए पुकारना, बही यानि बहना, धीर धहरिये, दरही रखे दारन करे, मर जादा यानि मरियादा, लही यानि ग्रहन दोसरे पद की व्याख्या है, सोरदाजी गोपियों की व्रह वैता को व्यक्त करते हुए, उनकी दैने दसा को बता रहे हैं, कर्षन ने योग संदेश गोपियों को देने के लिए, तता हमका प्रेम भूलने के लिए उद्धो को बेजा था, जा उद्धो को गोपिया कहती हैं कि हमरे मन की बात है अमरे मन में ही रह गई क्योंकि हम क कर्शन को अपने रिद्य का प्रेम विख्त कर पाते उससे पहले ही वे हमें छोड़ कर चले गए इसलिए हे उद्दव अब हम अपनी बाते किस से और कैसे जा कर कहें अब तक तो हमें कृष्ण के आने की आशा थी इसलिए उनके प्रेम से प्राप्त तन मन की पिड़ा को सहन कर रही थी लेकिन अब इन योग संदेश को सुन सुन हमें अमारा विरह और भी जलाने लगा है अर्थात प्रेम में डूबी गोपियों को जब योगधार्न करने का संदेश प्राप्त होता है तो वे और अधीव विरह में जलने लगती हैं गोपियां के कहते हैं कि हम अगर चाहती तो आवाज लगाकर कृष्ण को बुलाती और वे इस विरह अगनी को अपनी प्रेमदारा से तत्चण ही बुजा देते अर्थात अपनी प्रेमदारा बहादेते लेकिन जब कृष्ण नहीं अपनी मर्यादा को त्याग दिया है तब हम किस परकार धहर्य धारण रखे तात्परी है कि कृष्ण ने प्रेम में हम से चल किया है तो हम आप कैसे सांत रह सकती है इस दोसरे पद का विसेश है गोपियों की विरेव व्याथा एम कर्षन की छलना मई प्रेम को विक्त किया गया है ब्रजबासा की सुन्दर वेंजना एम अलंकारु का समुचिते परियोग प्रस्तुत है सुरदास जी का तीसरा पद हमारी जो कक्षा 10 में 26 पुस्तक में सामिल किया गया है तीसरा पद है हमारे हरी हारिल की लकरी मन करम बचन नंद नंदन उर ये दिर्ड करी पकरी जागत सोवत सोपन दिवस निसी काने काने जकरी सुनत जोग लागत है एसो ज्यों करूई ककरी सूतो ब्यादी हमको लाए देखी सुने न करी ये तो सूर तिन ही लव सूपी जिनकी मन चकरी तीसरी पद के कठीन सवदारत है हारिल कार्थता एक पक्सी विस से जो हमेशा अपने पंजू में कोई न कोई लकडी का टुकडा या तिनका पकड़ी रहता है करम यानी करम और यानी रिदय द्रिडी यानी मस्पूती से जक यानी रटन धुन करोई यानी कडवी ककरी यानी ककडी ब्यादी यानी बिमारी चकरी यानी चंचल चकी के समान से दव ऐस्तिर रहने वाला इस पद्गा परसंग है प्रस्तुत पध्यान्स भक्त कवी सूर्दास दवरा रचित सूर सागर के बर्मगीत परसंग से लिया गया है योग सिकाते आये उद्दव को गोपया कृष्ण के परती द्रड प्रेम को व्यक्त करती है वे कहती हैं कि हारिल पक्सी दवरा पकड़ी गई लकड़ी के समान उनका प्रेम द्रड एयों एक निष्ट है तेश्तरे पद की व्याख्या कृष्ण के परती अपने द्रड प्रेम का वर्णन करती हुई गोपियां उद्दव से कहते हैं कि है उद्दव हमारे लिए तो कृष्ण हारिल पक्षी की लकड़ी के समान बन गए हैं अर्थात जिस परकार हारिल पक्षी हर समय अपने पंजों में लकड़ी या तिनके को पकड़े रहता है उसी परकार हम भी निरंतर अपने किर्शन का जान करती रहती हैं हमने मन वचन और करम से नंद नंदन रूपी लकड़ी को अर्थात स्रीकर्षन के रूप और उनकी समर्ती को अपने मन दवरा कसकर पकड़ लिया है अब उसे हमसे कोई भी नहीं छुड़ाव सकता है हमारा मन जागते सोते चाए किसी भी दसा में क्यों नहीं हो हमेशा ही अर्थात उन्हें का ध्यान करता रहता है गोपिया कहते हैं कि हे बरमर तुमारी योग की बाते सुनते हमें ऐसा लगता है कि मानो हमने कड़वी ककड़ी खा लियो अर्थात तुमारी ये योग की बाते हमें नितांत अयर रूचिकर लगती हैं तुम तो हमारे लिए इसी आये हो जिसे हमने ने तो कभी देखा ने सुना और ने कभी भुकताई ही है अर्थात हम तुमारी इस योग रूपी बिमारी से पूरी तरह आय परीचिते हैं अंजान हैं इसलिए इस बिमारी को तुम उन लोगों को जाकर के दो जिनके मन चकरी के समान हमेशा चंचल रहते है अर्थात भटकते रहते हैं परन्तों हमारी चितवरती तो पहले से ही कर्शन प्रेम में इस्तिर हो चुकी है इसलिए तुमारा ये योग हमारे लिए व्यार्थ है बेकार है तीसरे पद का विसेश है गोप्यों ने अपने प्रेम की द्रड़ता एम एक निष्टा को हारिल प्रिजवासा का प्रियोग तता रूपक उपमा अलंकार की छटा एदर्षनिय है विरह में डूबी गोप्यों की सेज बहुबी विक्ति का उबर्णन है सुर्दाजी की दौरा लिखा गया चोथा पज्व अमारी पाठी पुस्तक में सामिल किया गया है हरी है राजनिती पड़ी आए हरी है राजनिती पड़ी आए समुझी बात कहत मदुकर के समाचार सब पाए एक अती चतूर हुते पहले ही अब गुरु गरंथ पढ़ाए पढ़ाए बड़ी बुद्धी जानी जो उनकी जोग संदेश से पढ़ाए उधो बले लोग आगे की परहित डोलत दाए अब अपने मन फेर पाई है चलत जू हुते चुराए ते क्यो एनिती करे आपुन जे और एनिती चुडाए राज दरम तो यह सूर जो परजा निजाई सता है चोथे पद के कटीन सवदारत हैं पड़ी आए कार्थ होता है शीक आए मदुकर यानि भरमर उद्धव के लिए आया है पठा यानि बेजे आगे के यानि पहले के डोलत दाए यानि दोडते फिरना फेर पाहिया यानि फिर से पालेंगी आपुन यानि सिवण चोथे पद की जो व्याख्य है परसंग व्याख्या विशेश का अध्यनब करते हैं परसंग है परस्तुत पद्यानस बग्त कवी सूरदास दोरा रची ते सूर सागर के बरमरगीत परसंग से लिया गया है जिसमें योग संदेज देने आये उद्धव को गोपया अपने प्रेम के कुपालंब दे रही है उनका कहना है कि स्रीकर्ष ने अब प्रेम के बदले राधिती सीख लिया है और उसी का प्रेयोग योग संदेज दे कर रही है तो प्यारे विद्ध्यारतियों यदि वीडियोज को एक बार दो बार तीन बार देखा जाए तो आसनी से आप इन चारू पदों के कटिन सवदार परसंग व्याख्या और विसेश को समझ सकते हैं आसनी से आपकी समझ में आ जाएगा चोथे पद की व्याख्या है गोप्यां कृष्ण दवारा बेजे गए योग संदेज को लेकर कह रही है कि एक तो कृष्ण पहले से चतूर थे और आप गुरू से राजनिती सास्त भी पढ़ लिया है उनकी बुद्धी कितनी विसाल है इसका अनुमान तो इसी बात से मिल गया है कि वे योटियों के लिए योग साधना करने का संदेश भीजवा रही है अर्थाद इससे परमानी तो हो गया है कि वे बुद्धिमान ने होकर मूर्क है क्योंकि कोई मूर्क ही प्रेमी योतियों के लिए योग साधना को उचित मान सकता है बुद्धि मान नहीं यहनी जो बुद्धि मान होगा वो ऐसा नहीं कर सकता है जो मूरख है वही प्रेमी योतियों के लिए योग साधना को सही मान सकता है गोपी कहते हैं कि एक सकी दूसरी सकी से कहती है कि पुराने जमाने में सजनपुर्ष दोसरों की बलाई करने के लिए इदर उदर दोड़ते फिरते थे और ये आज के सजनपुर्ष उद्दवजी हैं जो दोसरों को दुख देने और सताने के लिए यहां तक दोड़े चले आ से जाते से में चुपचाप चुरा कर अपने साथ ले गए थे पर तो कृष्ण जैसे लोगों से इस न्याय पुनकारी की आसा कैसे की जा सकती है हर्थात हमारी रीती तो कृष्ण से प्रेम करने की थी और कृष्ण चाहते हैं कि हम आपनी इस रीती को त्याकर उनसे प्रेम करना चोड योग साधना को अपना ले ये उनका सरासर अन्या है सूर्दास के वनानुसार गोपया कहने लगी कि सच्चा राजद्रम तो उसी को माना गया है जिसके अंतरगत परजाजनों को कभी भी सतया नहीं जाए अर्थात कृष्ण अपना स्वार्थ साधने के लिए हमारे सुक्चैन को हमसे जीन कर हमें दुखी करने का प्रियतन कर रहे हैं यह उनकी उसी कुटिल राजिंति का यह के अंग है चोथे पद का विसेश है इस पद में गोपयों की वाग चातुरी की प्रस्तुती है जिसमें अपने मन को कृष्ण से वापस चाती है ब्रजबासा की सुंदर प्रस्तुती इन बहुं की सरलता व्यक्त हुई है रूपक लंकारियों गेता प्रस्तुत है प्यारे विद्यार्थियों कर्षा दसमें चितिश का जो पद्दे खंड़ा है उसका पहला चेप्ट सूर्दास जिनकी चार पद सूर्शागर भरमरगी से लिए गए है जिनको आमने पड़ा है उनकी कठिन सवदार परस्तुत ब्याख्या और विशेश को जाना है वीडियो को एक बार दो बार तीन बार इदिम देखते हैं जितनी बार देखते हैं उतना ही अच्छे तरह से इन पदों के कठिन सवदार परस्तुत ब्याख्या और विशेश हमरे समझ में आएंगे परिक्षा में हम अच्छे अंक लेकर के आएंगे हमरे जितने भी साती हैं उनके पास भी वीडियो को टेलिग्राउन वार्टसब फेस्बुक के माज़न से सेंड करें ताकि सबी को इन नी सुलक कख्षाओं का फाइदा मिल सेके धन्यवाद